चुनावी प्रचार के दौरान तो सत्ता दल और विपक्ष में जमकर सियासी तीर चले ही, वहीं चुनाव के बाद भी नेताओं की बयानबाजी का सिलसिला जारी है। इस बीच अब EVM पर हो रहे विवाद पर आरएलएसपी प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा के एक बयान ने सियासी पारे को गरमा दिया है। JDU और bjp ने कुशवाहा के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। तो क्या कहा कुशवाहा ने और उस पर कैसे मचा है घमासान, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में।
उनसे कहना चाहते हैं कि ऐसा कोई भी काम करना सोच भी रहे हो तो बंद करें, नहीं तो जनता में जो आक्रोश हो रहा है, अगर इन लोगों का रवैया यही जारी रहा तो जनता का आक्रोश संभाले नहीं संभल पाएगा। लोग जो बता रहे हैं हम लोगों को, यह रवैया इन लोगों का अगर आगे जारी रहा तो सड़कों पर खून बहेगा।
पूर्व केंद्रीय मंत्री और आरएलएसपी प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा ने जब से ये बयान दिया है, नया सियासी बखेड़ा खड़ा हो गया है। EVM पर जारी रार पर कुशवाहा ऐसे भड़के कि हथियार उठाने की बात तक कह डाली। दरअसल कुशवाहा EVM के मुद्दे पर अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि पहले बूथ लूट होता था और अब रिजल्ट लूट की तैयारी चल रही है। अगर ऐसा हुआ तो हम हथियार उठाने से गुरेज नहीं करेंगे। अपने इस बयान में कुशवाहा सरेआम अपने कार्यकर्ताओं को ऐसा संदेश दे रहे हैं जिससे माहौल खराब हो। लेकिन अभी ऐसी बात कहकर उन्होंने राजनीति का पारा जरूर चढ़ा दिया है। JDU से लेकर bjp ने उनके खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। जनता दल यूनाइटेड के नेता Sanjay Singh ने उन पर पलटवार करते हुए कहा कि हम लोगों ने भी चूड़ियां नहीं पहन रखी। उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि आरजेडी के संस्कार में आने के बाद आपसे यही उम्मीद थी, मगर हम भी किसी भी स्थिति से निपटने को तैयार है। JDU के साथ साथ bjp ने भी इस मामले में चुनाव आयोग से कार्रवाई की मांग की है। bjp नेता Mukhtar Abbas Naqvi ने कहा कि इससे स्थिति खराब होगी, ऐसे में चुनाव आयोग को अपना चाबुक जरूर चलाना चाहिए। अब विरोधी दल कुशवाहा के खिलाफ कुछ भी कहें, मगर वो तो अपने बयान पर कायम है। उन्होंने आज एक बार फिर दोहराया कि परिणाम में अगर कोई गड़बड़ी हुई तो उसके लिए बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और केंद्र सरकार ही दोषी होंगे। DB Live की रिपोर्ट।